सिरोधा नगर निगम की वाड 35 जी केविन की लोगों को पीने के पानी की किल्लस से आने वाली कुछ दिनों में राहत मिल पाएगी पेस्बुक पर टेग कर पानी की समस्या की ओर ध्यानाकाशन कराय जाने पर महापौर निर्मल कोसरेजी ने जी केविन का दवरा किया इस दवरान उन्होंने वाड में घूमकर सुचारू जलापूर्ती सुनिश्चित करने जोरत की मुताबिक पाइपलाइन बिछाने अधिकारियों को निर्देश दिये उन्होंने वाड वासियों को दूसरी अन्य समस्याओं के शिगर निराकरन का भी आश्वासन दिया गौर तलब है कि वाड क्रमांग 35 जी केविन के निवासी लंबे समय से पानी की समस्या का सामना कर रहे हैं निगम के पूर्व जन प्रतिनीधियों के ध्याना करशन कराये जाने के बौजूद समस्या नहीं हल होने से लोगों को पीने के पानी की किल्लत का सामना करना पर रह था वाडवासियों में पिछले सोशल मीडिया फेस्बूक पर महाप और निर्मल कोसरे को टेग करते हुए जी केविन में पानी की समस्या की जानकारी वाली पोस्ट को अपलोट किया इस पोस्ट पर नजर पढ़ते ही स्ट्री कोसरे आदनिगम अधिकारियों के साथ जी केविन पहुंचे और एक एक सड़क और गली में जाका जलापूर्ती वेवस्था करने रिक्षण किया इस दारान पासाद लली दुर्गा के साथ बड़ी संख्या में वाड के लोग उपस्थी थे उसका समधान करें और जो पाइप बाहर बिची हुए या नालियों में हो उसको वेवस्थित करेंगे अंदर एक फिट गड़ा करके बीचो बीच वो पाइप्लाइन जाएगा बहराल महाप और निर्मल कोश्रे ने जरुवत के मुताबिच जलापूर्ती वाली पुरानी पाइप्लाइन के संधारान और नए पाइप्लाइन बिचाने का निर्देश मोके पर मौझूद अधिकारियों को दिया उन्होंने कहा कि जब तक समस्या का समाधा नहीं हो पाता तब तक निरंतर जानकारी ली जाती रहेगी स्री कोश्रे ने दूसरी अन्य समस्याओं को भी चरणबत तरीके से हल करने का आशवाशन दिया ग्रेंड एशियन न्यूज के लिए भिलाए तीन चरोदा से सैलेंद खरे